तो दोस्तों आज है थर्टीन अक्टूबर 2023 बाजार में आज फिर से हमें करेक्शन देखने को मिला, जहां पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया उन्नीस हज़ार सात सौ इक्यावन पॉइंट पे करीब 0.22% गिरावट के साथ। और ये गिरावट शुरू में दोस्तों बहुत नीचे तक पहुंच गया था, इवन आज ओपन भी हुआ था लगभग उन्नीस हज़ार छः सौ चौवन पॉइंट पे। उसके बाद अच्छी बात है कि सेकेंड हाफ होते होते एकदम से रिकवरी देखने को मिला। कुछ मिनटों के लिए पॉजिटिव में भी गया था, ऑलमोस्ट उन्नीस हज़ार आठ सौ के ऊपर स्टेबल नहीं हो पाया, रेजिस्टेंस मिला और थोड़ा सा नीचे आके क्लोजिंग दिया। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल सेम टाइम साढ़े दस के वीडियो में मेंशन भी किया था कि आज बाजार एक तो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होने का चांस है, खास करके बहुत सारे ग्लोबल इश्यूज़ की वजह से थोड़ा सा कमज़ोर भी हो सकता है। खैर बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट के बारे में, ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ आई का डेटा, मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट इस वीडियो में नहीं करेंगे क्योंकि कल सैटरडे और परसों संडे दो दिन बाजार क्लोज रहेगा। तो मंडे बाजार ओपन होने से पहले मतलब संडे साढ़े दस के वीडियो में इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। अब चलिए एक एक करके देख लेते हैं जो भी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया। तो शुरुआत करेंगे मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे बाजार किस तरफ ओपन हो सकता है। तो इस टॉपिक को कवर किया H D F C securities की तरफ से एक एनालिस्ट ने, क्योंकि आज की डेट पे देखिए फिर से उन्नीस हज़ार आठ सौ के नीचे क्लोजिंग दिया, जिस वजह से फिर से देखिए सपोर्ट लेवल को थोड़ा नीचे शिफ्ट किया। इवन आज की डेट पे सपोर्ट भी मिला था एकदम शुरुआत में उन्नीस हज़ार छः सौ तीस पॉइंट पे, तो जिस वजह से सपोर्ट यहाँ पे मेंशन किया उन्नीस हज़ार छः सौ तीस पॉइंट। अब क्योंकि आज हमने देखा कुछ मिनटों के लिए उन्नीस हज़ार आठ सौ के ऊपर पहुंच भी गया था, बट वहाँ पे रेजिस्टेंस मिला, बार बार सेलर्स एक्टिवेट देखने को मिला, जिस वजह से थोड़ा बहुत नीचे आके क्लोजिंग दिया उन्नीस हज़ार साढ़े सात सौ पॉइंट पे। तो जिस वजह से इमीडिएट अगर हम बात करें जो यहाँ पे हर्डल फेस करेगा, यानी आप बोल सकते हो एक टाइप का रेजिस्टेंस मिलेगा उन्नीस हज़ार आठ सौ से लेके उन्नीस हज़ार साढ़े आठ सौ का लेवल। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे बाजार किस तरह मूव करेगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। उसके साथ साथ एक और थोड़ा सा नेगेटिव अपडेट कि Indian merchandise export decline 2.6% year on year basis पे 34.47 बिलियन डॉलर इन सितंबर महीने पे, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ऑलमोस्ट 2.6% के आसपास हमें डिक्लाइन देखने को मिला, मतलब गिरावट देखने को मिला एक्सपोर्ट के अंदर, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट के अंदर। साथ ही साथ जो लगातार हमें इंडिया की फॉरेक्स रिजर्व के अंदर कमजोरी देखने को मिला था, वो स्टिल इस बार भी मतलब इसी हफ्ते में भी एकदम बरकरार रहा। जैसे कि आप देख सकते हो न्यूज़ का headline, India's forex reserve at five months low, last पाँच महीने पे एकदम लोएस्ट पॉइंट पे पहुंच चुका है। फाइव स्ट्रेट वीक लगातार पाँच हफ्तों में भी एकदम से ड्रॉप देखने को मिला। ऑलमोस्ट इस बार मतलब लास्ट जब यहाँ पे हफ्तों के अकॉर्डिंग 2.17% यहाँ पे गिरावट हुआ। और आज की डेट पे इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व का टोटल अमाउंट है 584.74 बिलियन डॉलर। अब देखिए इसके पीछे बहुत सारा रीज़न हो सकता है, वेरियस रीज़न, क्योंकि देखिए बहुत सारे ग्लोबल इश्यूज यहाँ पे काम कर रहा है, जिस वजह से हमने देखा इंडियन करेंसी यानी रुपी का वैल्यूएशन डॉलर की अगेन में बार बार यहाँ पे वीक हो रहा है। तो जिस वजह से आरबीआई को मतलब सेंट्रल बैंक को यहाँ पे मतलब मजबूरन यहाँ पे यूटिलाइज करना पड़ रहा है अगर रुपी का वैल्यूएशन को स्टेबल रखने के लिए। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक बहुत शानदार कंपनी सीडीएसएल के ऊपर। तो सीडीएसएल का शेयर हमने देखा लास्ट एक महीने पे या छः महीने पे बहुत अच्छा रिटर्न कमा के दिया। अब देखिए सितंबर का महीना ऑलरेडी खत्म हो चुका है और अक्टूबर का महीना भी चल रहा है। तो अक्टूबर के महीने पे बहुत सारे कंपनी का भी रिजल्ट आना भी शुरू हो चुका है। तो सीडीएसएल ने अपना क्वार्टर टू का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा 28 अक्टूबर के दिन, यानी 28 अक्टूबर 2023। तो बहुत इंपॉर्टेंट डे होने जा रहा है, खास करके इस बार कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा होने का चांस है, क्योंकि इस पर्टिकुलर फील्ड में बहुत अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिला, जिस वजह से चाहे बीएसई की बात करें, सीडीएसएल की बात करें, लगातार हमें शेयर में मूवमेंट देखने को मिला। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों, आज एक बहुत शानदार कंपनी जो कि H D F C life insurance Nifty की शेयर है, इसके अंदर क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ और वो भी ड्यूरिंग मार्केट में। अब देखिए जैसे ही रिजल्ट आउट हुआ था अराउंड दो बज के दस मिनट पे, शेयर में एकदम से नीचे की तरफ डिक्लाइन देखने को मिला, कुछ मिनटों के लिए नीचे था, उसके बाद एकदम से ऊपर आया और क्लोजिंग दे एकदम मार्जिनल। तो बात यह कि कंपनी के एक्चुअली रिजल्ट जो है वो काफ़ी मिक्स्ड रिएक्शन, मतलब मिक्स टाइप का देखने को मिला। एक तरफ जहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रोथ, उसके बाद क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा ड्रॉप डाउन भी हुआ। जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट ईयर सितंबर 2022 में कंपनी का टोटल रेवेन्यू आया था तेईस हज़ार तिरासी करोड़ रुपए, जो कि इस बार बढ़ के तेईस हज़ार एक सौ बयालीस करोड़ रुपये पहुंच चुका है, मतलब थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ। But at the same time quarter on quarter basis पे गिरावट भी हुआ, तेईस हज़ार तेईस हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये से सीधा सीधा गिर के तेईस हज़ार एक सौ बयालीस रुपये पहुँच चुका है। साथ ही साथ अगर हम बात करें कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें भी देखिए सेम टू सेम हमें चीज़ देखने को मिला, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रोथ हुआ, तीन सौ उनतीस करोड़ नेट प्रॉफिट बढ़ के तीन सौ अठहत्तर करोड़ पे पहुंच चुका है। But at the same time जो कि year on quarter on quarter base पे थोड़ा गिरावट भी हुआ, चार सौ सत्रह करोड़ से सीधा गिर के तीन सौ अठहत्तर करोड़ पे पहुंच चुका है, यानी ईयर ऑन ईयर बेस पे अप्रॉक्सीमेटली 15% के आसपास कंपनी ग्रोथ मेंटेन किया, but quarter on quarter base पे नाकाम रहा। तो हो सकता है कि मंडे बाजार ओपन होने के साथ साथ शेयर के अंदर एक गिरावट भी आपको देखने का चांस है। अच्छा, नेक्स्ट चलिए हम बात करेंगे ग्लोबल मार्केट। अब ग्लोबल मार्केट में फिर से दोस्तों सेम इशू हमें देखने को मिला, जिस वजह से देखिए डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज शुरू में बहुत ऊपर पहुंच गया था, उसके बाद एकदम से नीचे की तरफ मूव, और अभी देखिए यहाँ पे। और एक चीज़ मैं आपको दिखा कर रखना चाहता हूँ, नैस्डैक की बात करें यहाँ पे तो भाई साहब बहुत गिर चुका है। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, ये देखिए अभी देखिए यूएस मार्केट में समय हुआ है एक बज के एक मिनट, और अभी देखिए नैस्डैक कॉम्पोजिट चल रहा है zero point nine eight percent crash, मतलब ऑलरेडी एक परसेंट के करीब करीब गिरावट। और इसके पीछे सबसे इंपॉर्टेंट सबसे ठोस वजह यह है crude Oil के अंदर दोस्तों बम्पर स्पाइक देखने को मिला। ये कोई छोटा मोटा स्पाइक नहीं, तो आप समझ सकते हो ब्रेंट क्रूड जो कि अभी साढ़े चार परसेंट एलिवेट हो चुका है। और आप पूछोगे अचानक से इतना एलिवेट, तो देखिए मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, मंडे के दिन यहाँ पे ओपन हुआ था, उसके बाद देखिए यहाँ पे था, और अभी देखिए यहाँ पे हो गया। तो मतलब एक ही दिन के भीतर देखिए यहाँ से यहाँ हो गया, लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास हमें जंप देखने को मिला। और इसके पीछे जो एक्चुअल रीजन है दोस्तों, same to same Israel war. वहाँ पे दोस्तों बहुत सारे ऐसे इंटरनल न्यूज़ निकल के आ रहा है कि ईरान या सऊदी हो सकता है कि बहुत ही जल्द अपने प्रोडक्शन को रोक सकता है, मतलब जो crude Oil की प्रोडक्शन रोक सकते हैं या तो टाइटनिंग कर सकते हैं, मतलब बहुत ही कम प्रोडक्शन करेगा। तो यहाँ पे बहुत सारे ग्लोबल इशूज़ की वजह से एक्चुअली ब्रेंट क्रूड की प्राइस में अचानक से स्पाइक देखने को मिला। और जिस वजह से देखिए आज सुबह में एक तो इंडियन मार्केट में भी कमजोरी था, कमजोरी में ओपन हुआ था। और आप देख सकते हो अभी अगर हम बात करें आपका जो कि नैसडेक के अंदर एकदम से गिरावट ऑलमोस्ट एक परसेंट के आसपास। तो कहीं ना कहीं देखिए ये जो वॉर चल रहा है इसराइल और पैलेस्टीन के बीच, ये बहुत सारे इश्यूज़ का यहाँ पे मैं बोलूँगा जन्म दे रहा है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लगातार अपडेट देता जाऊँगा। बाकी आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, ठीक है। अच्छा, विप्रो लिमिटेड एडीआर का क्या, चलिए मैं आपको एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। यहाँ पे अभी देखिए, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव, थोड़ा थोड़ा नेगेटिव चल रहा था, फिलहाल एकदम से मार्जिनल ट्रेड चल रहा है। बाकी बात करें Infosys लिमिटेड शेयर होल्डर के लिए बहुत अच्छी अपडेट है, क्योंकि आज इंडियन मार्केट में हमने देखा Infosys का जो शेयर है उसमें कोई बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिला। तो बेसिकली एक प्राइस एडजस्टमेंट अभी एडीआर में चल रहा है। तो शुरुआत काफ़ी ऊपर पहुंच गया था, लगभग 17.11 यूएसडी पे पहुंच चुका था। अब क्योंकि देखिए नैसडेक के ऊपर ये सारे कंपनी मतलब टेक सेक्टर है ना, आईटी सेक्टर है, तो जिस वजह से सारे नैसडेक का पार्ट है, तो जिस वजह से नैसडेक में इतना क्रैश हुआ, मतलब गिरावट देखने को मिला अभी फिलहाल एक परसेंट, तो जिस वजह से Infosys का जो एडीआर वर्जन है यहाँ पे भी देखिए लगभग एकदम शुरू में साढ़े तीन परसेंट जहाँ पे ऊपर था, अभी थोड़ा बहुत नीचे आ चुका है, ठीक है। आशा रखता हूँ कि आज Infosys का शेयर मतलब एडीआर वर्जन में पॉजिटिव में क्लोजिंग देगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें एचडीएफसी बैंक का जो एडीआर वर्जन एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ यहाँ पे। हाँ, ये देखिए एक परसेंट ज़्यादा गिर चुका है। साथ ही साथ आईसीआईसीआई बैंक की शेयर के लिए मैं बोलूँगा कोई बहुत बड़ा खतरा नहीं है, नॉर्मली 0.68% पॉजिटिव में चला, बट एचडीएफसी बैंक के अंदर गिरावट हो चुका है। बाकी बात करें यहाँ पे गिफ्ट निफ्टी में भी आज निफ्टी फिफ्टी जहाँ पे क्लोजिंग दिया बिकॉज ऑफ यूएस मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आ चुका है। अब चलिए दोस्तों हम बात करेंगे एफ I S D S का कैसा कारोबार देखने को मिला। और बहुत दिनों बाद दोस्तों मुझे ये बताने में खुशी हो रहा है कि आज एफ I S ने फाइनली परचेज़ किया। अब देखिए कोई बहुत बड़े अमाउंट का नहीं, बट फिर भी 317 करोड़ के अराउंड यहाँ पे परचेज़ किया आज एफ I S ने, ठीक है, मतलब टोटल जो नेट वैल्यू परचेज़ किया। और यहाँ पे डी एस ने आज की डेट में एक छोटा सा वैल्यू सेल भी किया लगभग 102 करोड़ के आसपास, यानी आज एफ एस डी एस द्वारा कोई बहुत बड़ा नेट वैल्यू परचेज या सेलिंग देखने को नहीं मिला। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसराइल की तरफ से जो सारे न्यूज़ निकल के आ रहे हैं। देखिए अभी ये जो मामला है बहुत ज़्यादा बिगाड़ चुका है, क्योंकि लगातार हमने देखा इसराइल को सपोर्ट मिल रहा है वेस्टर्न वर्ल्ड का, मतलब आपकी पहले हमने देखा यूएस आगे आ चुका था, अभी देखिए आज सुबह सुबह ये न्यूज़ निकल के आ रही कि ऋषि सुनक मतलब हमारे यूके का प्राइम मिनिस्टर जो है अभी वहाँ से कुछ वॉरशिप यहाँ पे सेंड किया मतलब इसराइल को सपोर्ट करने के लिए। तो अभी गाजा के अंदर ऑलमोस्ट 1.1 मिलियन लोग जो है दोस्तों इधर से इधर हो गया, मतलब घर से बेघर हो गया। तो अभी बहुत सारे यहाँ पे मैटर चल रहा है, बहुत सारे यहाँ पे डेथ लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे <laughs> आई थिंक यहाँ पे ये जो वॉर है अगर बहुत जल्द से जल्द सॉल्व नहीं हुआ तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। उसका प्राइम एग्जाम्पल आपके सामने ही है। देखिए ब्रेंट क्रूड का प्राइस अभी एकदम ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट ऊपर पहुंच चुका है। ब्रेंट क्रूड का प्राइस बढ़ना मतलब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे सेक्टर्स इंडियन मार्केट में हो या ग्लोबल मार्केट में हो, उसका एकदम से बारह बज जाएगा, सीधा सीधा बारह बज जाएगा। मैं डायरेक्टली बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे सेक्टर डिपेंड यहाँ पे क्लियर कट डिपेंडेंट है, जो कि crude oil ब्रेंट क्रूड के ऊपर जो ऊपर नीचे एलिवेशन या डिक्लाइन होने के साथ साथ, ठीक है। बाकी दोस्तों आ, कल सैटरडे है, बाजार क्लोज, संडे बाजार क्लोज, तो मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट हम संडे के दिन वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि मंडे बाजार ओपन होगा। और कल की डेट पे दोस्तों एक पर्टिकुलर कोई इंडिविजुअल शेयर्स के ऊपर हम इसी टाइम पे डिस्कस करेंगे। बाकी इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।